अब हम आते हैं mitosis and meiosis, cell division पर, पर उसके पहले हमें समझना है Cell Cycle क्या होती है। आइए समझिएगा स्टूडेंट्स, क्या ऐसा होता है आ, कि बस आप एक दिन उठते हो और तीन घंटे का नीट का पेपर दे आते हो? नहीं, आप उसकी तैयारी करते हो, आप उसकी प्रिपरेशन करते हो। अभी क्या कर रहे हो आप? उसकी प्रिपरेशन कर रहे हो, one year, two year, three years तक प्रिपरेशन करते हैं। हमेशा किसी भी चीज़ की प्रिपरेशन करने में ज़्यादा टाइम लगता है और फाइनल टचेस देने में बहुत कम टाइम लगता है। इसी तरह से जैसे ही एक सेल फॉर्म हुआ, सपोज ये एक सेल फॉर्म हुआ, अभी अभी नया नया बना है, इसे डिवाइड करना है तो इसे पहले तैयारी करनी पड़ेगी, फिर ये एक्चुअली डिवाइड करेगा। तो इस पूरे को हम Cell Cycle कहते हैं। आइए समझाती हूँ। अब ये साइकिल है, साइकिल का मतलब मुझे एक राउंड बनाना पड़ेगा, राइट? राउंड, क्योंकि साइकिल वो ही होती है जो एक जगह से शुरू हो और उसी जगह आकर खत्म हो। यानी ये वन सेल है जिसकी कहानी हम पढ़ने वाले हैं और अल्टीमेटली इससे हमें दो डॉटर सेल्स बनाने हैं। यहाँ से शुरू करनी है स्टोरी और इससे हमें दो डॉटर सेल बनाने हैं। फिर हर डॉटर सेल फिर ग्रो करेगा, फिर दो डॉटर सेल बनाएगा, फिर ग्रो करेगा, फिर डॉटर सेल बनाएगा और ये कहानी चलती रहेगी। बिल्कुल हमारी नीट की तरह इसमें भी दो फेजेस होंगे, एक तैयारी का, प्रिपरेशन का, और एक एक्चुअली जब न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म डिवाइड करेगा। 95% टाइम जो है, 95, ये सेंटर बना देती हूँ, 95% टाइम ये प्रिपेयर करता है, सिर्फ 5% टाइम में ये डिवाइड करता है। तो ये जो 95% टाइम है जब ये प्रिपरेशन कर रहा है, तैयारी कर रहा है, इसकी बात कर रही हूँ मैं, इस पार्ट की, इसे प्रिपरेटरी फेज कहते हैं। This is called preparatory phase. NCERT में जो नाम दिया है उसे इंटरफेज कहते हैं। क्यों कहते हैं अभी समझाती हूँ। इंटरफेज, इसे रेस्टिंग फेज भी कहते हैं। यहाँ सेल बिल्कुल आराम नहीं कर रहा। क्या अभी आप आराम कर रहे हो जब आप प्रिपरेशन कर रहे हो? नहीं, आप तो बहुत काम कर रहे हो, बस पेपर नहीं लिख रहे हो, इतना सा फर्क है। आई मीन गोले नहीं भर रहे हो। सो रेस्टिंग स्टेज क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ये डिवाइड नहीं कर रहा, सिर्फ इसीलिए, वरना ये बहुत एक्टिव है तो इसे एक्टिव फेज भी कहते हैं। इसी में एटीपी बनेगी, एनर्जी, जिससे आगे सेल डिवाइड करेगा एक्चुअली, तो इसे एनर्जी फेज भी कहते हैं। ये सब इसके नाम है, preparatory phase, active phase, energy phase, resting phase, interphase. और ये टोटल Cell Cycle का 95% टाइम है। जैसे अगर हम एक ह्यूमन सेल की बात करें, ह्यूमन में, तो हमारे अंदर एक ह्यूमन सेल में 24 आवर्स की Cell Cycle होती है, 24 आवर्स की। मतलब जैसे ही एक ह्यूमन सेल बना वो प्रिपरेटरी फेज में जाएगा और फिर डिवाइड कर जाएगा। इस पूरे में 24 आवर्स लगते हैं, जिसमें से 23 आवर्स, ह्यूमन की बात करूं तो 23 आवर्स में प्रिपरेशन होगी, यानी 95% टाइम में, और 1 आवर में वो डिवाइड कर जाएगा। ये मैं ह्यूमन की बात कर रही हूँ, 1 आवर में वो डिवाइड कर जाएगा।
तो ये जो एक्चुअल डिवीजन होगा, चाहे माइटोसिस की तरह से हो चाहे मियोसिस, तो एम है इसीलिए इसे एम फेज कहते हैं, M phase, mitotic phase, actually mitosis या मियोसिस जिस भी तरह का डिवीजन है। तो टू फेजेस हो गए, एक इंटरफेज एक एम फेज, और एम फेज जो है this is 5% of the cell cycle, cell cycle. अब यीस्ट की अगर मैं बात करूं, यीस्ट क्या होता है? एक फंगस है जो यूनिसेल्यूलर है। सारे फंजाई मल्टी सेल्यूलर होते हैं, यीस्ट यूनिसेल्यूलर होता है। इसमें Cell Cycle का ड्यूरेशन 90 मिनट्स यानी डेढ़ घंटा होता है, यानी यहाँ पर जैसे ही कोई नया सेल बना वो वन एंड हाफ आवर्स में ग्रो करके और डिवाइड कर जाएगा। यानी हम क्या कह सकते हैं दैट Cell Cycle का ड्यूरेशन डिफर्स और varies from organism to organism, NCERT की लाइन है। इवन हमारे अंदर भी अलग-अलग सेल टाइप में थोड़ा-थोड़ा ड्यूरेशन डिफरेंट होता है, तो सेल टू सेल भी डिफरेंट है और ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म भी डिफरेंट है। और ये सब कुछ जेनेटिकली कंट्रोल्ड है, बहुत ही कंट्रोल्ड कोऑर्डिनेटेड वे में होता है cell cycle and cell division, it is all genetically controlled. ये सब एनसीईआरटी की लाइन्स हैं, डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं। अब इसे इंटरफेज क्यों कहा? देखो एक सेल की कहानी समझो, पहले वो इंटरफेज में गया, फिर एम फेज में, दो सेल में डिवाइड हो गया, फिर ये daughter cell interphase M phase, interphase M phase, यानी M phase interphase M phase interphase ऐसे चलता रहेगा। तो मैं ये भी तो कह सकती हूँ कि M phase comes between two, one second, between two interphase, या interphase comes between two M phase. क्योंकि ये प्रिपरेटरी फेज दो एम फेज के बीच में आ रहा है, इसीलिए हमने इसको इंटरफेज नाम दे दिया। अब स्टडी की कन्वीनियंस के लिए साइंटिस्ट ने इस एम फेज को फिर से थ्री फेजेस में डिवाइड किया है। समझिएगा, सबसे बड़ा फेज जो है, वन सेकेंड, सबसे बड़ा फेज इसमें से उसे जी वन कहते हैं। क्यों, अभी सब समझ में आएगा। तो suppose this is G one, ये सारा जी वन है। इसके बाद जो नेक्स्ट फेज है दैट इज, uh, वन सेकेंड, थोड़ा सा और इसको बनाते हैं ठीक से अपन, क्योंकि बड़ा है तो बड़ा दिखना चाहिए। So this is suppose G one, this is suppose G two, और sorry S phase, my mistake, S phase, and this is G two phase. जैसे हम अपने में बात करें अगर, तो हमारे में जी वन फेज अराउंड 11 आवर्स का होता है, ये अराउंड 8 आवर्स का होता है। कितने हो गए, 11 प्लस 8 19 और 1 20, तो ये होता है अराउंड 4 आवर्स का। ये मैं ह्यूमन की बात कर रही हूँ, ये टाइम नहीं भी याद रहेगा तो चलेगा, but this is given in NCERT, this is must. और 95% और 1%, uh, 5%। अब क्या होगा इसमें समझिए। देखिए जैसे ही सेल ने ग्रो करना शुरू किया, अभी अभी पैदा हुआ है, अभी ग्रो करना शुरू करेगा। ग्रो मतलब यही जो मैं आपको समझा रही थी, sorry not this, this grow करना शुरू करेगा। तो सबसे पहले क्या होता है, जी वन फेज में मैक्सिमम ग्रोथ होती है, मैक्सिमम ग्रोथ। आइए लिखते हैं, ये डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन बनता है मैक्सिमम ग्रोथ कहाँ होती है। अगर वो इंटरफेज एम फेज ऐसा पूछेंगे तो इंटरफेज, पर particularly G one S G two M तो यहाँ पर। सो मैक्सिमम ग्रोथ अकर्स, यानी साइटोप्लाज्म बहुत ग्रो कर रहा है। तो साइटोप्लाज्म के अंदर आरएनए जो है और प्रोटीन्स जो है वो सब बनेंगे। So RNA proteins synthesis happens here, ठीक है। साइटोप्लाज्म की भी बहुत ग्रोथ हो रही है, साइटोप्लाज्मिक ग्रोथ सब हो रहा है। अब एटीपी भी यहीं बन जाती है खूब सारी, क्योंकि आगे एटीपी बहुत काम आने वाली है, तो एटीपी सिंथेसिस भी यहीं होता है। लेकिन डीएनए यहाँ डबल नहीं होता। देखो हमें दो डॉटर सेल में डिवाइड करना है तो हमें सब कुछ डबल करना है, साइटोप्लाज्म डबल करना है, डीएनए डबल करना है, आरएनए डबल करना है, सारे ऑर्गेनेल डबल करना है, प्रोटीन डबल करना है, ताकि सब कुछ दोनों डॉटर सेल को मिल सके। तो डीएनए यहाँ डबल नहीं होता, क्लियरली लिखा है डीएनए यहाँ डबल होता है। पर डीएनए तो हिस्टोन के साथ रैप्ड है, तो जब डीएनए डबल होगा तो हिस्टोन को भी डबल होना चाहिए, तभी तो क्रोमैटिन डबल होगा। सो यहाँ पे क्या क्या होता है, यहाँ पे डीएनए रेप्लिकेशन यानी डीएनए की कार्बन कॉपी बनेगी, देन हिस्टोन सिंथेसिस यानी हिस्टोन डबल हो जाएगा, और इन दोनों के डबल होने के कारण से ऑफकोर्स थोड़ा बहुत आरएनए प्रोटीन तो बनता ही रहता है, क्रोमैटिन का डुप्लीकेशन हो जाएगा, क्रोमैटिन डुप्लीकेशन, डुप्लीकेशन। और ये सब कुछ कहाँ हो रहा है सेल के अंदर बताइए, in the nucleus. This is happening in nucleus, NCERT की लाइन है, इन न्यूक्लियस। अब डीएनए तो यहाँ डबल होगा, लेकिन डीएनए क्यों डबल होगा? नया डीएनए बनेगा ना, एक डीएनए तो है ही, एक और कॉपी बनानी है तो उसके लिए न्यूक्लियोसाइड न्यूक्लियोटाइड चाहिए, वो पहले यहाँ बन जाती हैं। तो यहाँ पर न्यूक्लियोटाइड का सिंथेसिस होगा, पहले न्यूक्लियोसाइड बनेगी फिर न्यूक्लियोटाइड बनेगी, ताकि नेक्स्ट फेज में डीएनए डबल हो सके। इसी तरह हिस्टोन प्रोटीन यहाँ बनता है, हिस्टोन का जो प्रोटीन है वो यहाँ बनता है, लेकिन प्रोटीन बनाने के लिए अमीनो एसिड्स चाहिए ना, वो पहले ही बन जाते हैं। तो यहाँ पर अमीनो एसिड्स फॉर हिस्टोन, उनका सिंथेसिस होता है। तो ध्यान रखो, हिस्टोन पूछेंगे कहाँ बन रहा है तो एस में, अमीनो एसिड्स कहाँ बन रहे हैं तो यहाँ पे। अब डीएनए जब डबल होता है, हम क्लास ट्वेल्थ में पढ़ेंगे तो एंजाइम चाहिए रहता है, डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम, वो एंजाइम यहीं बन जाता है। यहाँ पूरी प्रिपरेशन हो रही है अगले फेज के लिए। सो यहाँ पर डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम का फॉर्मेशन होगा, फॉर्मेशन। पर अगर क्वेश्चन आएगा कि डीएनए पॉलीमरेज वर्क कहाँ पे करता है, यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे वो डीएनए की डबलिंग करेगा, तो फंक्शनल यहाँ पर है पर फॉर्मेशन यहाँ पर है।
मजे आ रहे हैं। अब और क्या होता है, अब हमें सारे ऑर्गेनेल्स को डुप्लीकेट करना है। अब मैं इतना कंट्रोवर्शियल पॉइंट बता रही हूँ, बहुत ध्यान से सुनना। एनसीईआरटी की पूरी थ्योरी में कहीं नहीं लिखा कि ऑर्गेनेल्स डबल कहाँ होते हैं, जैसे ER, Golgi body, mitochondria, plastids, कहीं नहीं लिखा। पर एनसीईआरटी की समरी में लिखा है कि मोस्ट ऑफ ऑर्गेनेलर डुप्लीकेशन, ज्यादातर ऑर्गेनेल्स यहीं डुप्लीकेट होते हैं। Most of organellar duplication occurs in G one. Actually students, जो माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड्स हैं वो यहाँ डबल होते हैं जी टू में, माइटोकॉन्ड्रिया एंड प्लास्टिड्स। तो अब हम आंसर क्या लगाएं? पहले इस, जब तक ये समरी में ऐड नहीं किया गया था तब तक इसका आंसर जी टू होता था, ये मेन ऑर्गेनेल्स हैं। बट अब अगर एक चॉइस लगानी है तो ऑफकोर्स हम ये लगाएंगे, of course because this is given in NCERT summary, so we will keep this as the best option. हाँ, पर्टिकुलरली माइटोकॉन्ड्रिया प्लास्टिड्स पूछे तो ये आंसर लगा देना, जो फिजन से वो डिवाइड कर जाते थे, आपको पढ़ाया था cell the unit of life. अब और क्या बनाना पड़ेगा? देखो सारे ऑर्गेनेल्स यहाँ बनते हैं एक्सेप्ट दीज टू और सेंट्रियोल। सेंट्रियोल मतलब सेंट्रोसोम भी कह सकते हैं, एक ही बात है भाई। अभी मान लो एक सेंट्रियोल था, अब मुझे दो सेंट्रियोल चाहिए, तभी तो दोनों आमने सामने जाएंगे, उनसे स्पिंडल फाइबर बनेंगे और वो क्रोमोसोम से अटैच होंगे। तो सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन भी यही होता है, सेंट्रियोल डुप्लीकेशन या सेंट्रोसोम एक ही बात है, सेंट्रियोल डुप्लीकेशन। तो क्रोमैटिन और सेंट्रियोल दोनों का डुप्लीकेशन होगा, लेकिन ये कहाँ होगा? इन साइटोप्लाज्म, क्योंकि सेंट्रियोल साइटोप्लाज्म में है। तो इस फेज में इनका डुप्लीकेशन साइटोप्लाज्म में हो रहा है और ये सब कुछ डुप्लीकेट हो रहा है न्यूक्लियस में, और ये फंक्शनल भी ऑफकोर्स न्यूक्लियस के अंदर होगा, वहीं डीएनए से डीएनए बनता है। अब और क्या चाहिए? बचे कुछ आरएनए प्रोटीन्स यहाँ बनते रहते हैं। सो यहाँ पर भी few few RNA and protein synthesis होता है, पर अगर वन चॉइस आएगी मेन कहाँ पे होता है तो आंसर जी वन होगा, otherwise they are forming everywhere, right. Now एक प्रोटीन हमें माइक्रोट्यूब्यूल्स बनाने होंगे, सेंट्रियोल तो डुप्लीकेट हो गया, अब सेंट्रियोल से माइक्रोट्यूब्यूल्स बनेंगे यानी स्पिंडल फाइबर्स बनेंगे। स्पिंडल फाइबर में ट्यूब्यूलिन प्रोटीन होता है, तो स्पिंडल फाइबर तभी बनेंगे जब ट्यूब्यूलिन प्रोटीन बनेगा, और वो प्रोटीन पर्टिकुलरली यहाँ बनता है जी टू में। सो यहाँ पर ट्यूब्यूलिन प्रोटीन बनेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो हिस्टोन प्रोटीन एस में बनेगा जब डीएनए डबल हो रहा है, और ट्यूब्यूलिन प्रोटीन जी टू में बनेगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नाउ अब हम इनकी नेमिंग क्या करें, बट उसके पहले इसे हम कह देते हैं, लिख देते हैं लॉन्गेस्ट फेज है, G one is the longest phase of cell cycle. Interphase का भी लॉन्गेस्ट फेज है, Cell Cycle का भी लॉन्गेस्ट फेज है। अब हम नाम रखना शुरू करते हैं। देखिए इसे मैं गैप फेज वन या ग्रोथ फेज वन बोल सकती हूँ, क्योंकि यहाँ से शुरू हुआ है ग्रोथ होना। So this is called, NCERT में लिखा है गैप फेज वन।
या growth phase one, growth phase one. तो अब आप समझ ही गए हैं, बिल्कुल सही समझ रहे हो आप। इसे हम लिख देंगे जी टू विल बी, लिखवाइए गैप फेज टू या growth phase two, growth phase two, बिल्कुल सही। अब इसे क्या लिखूं, यहाँ डीएनए का सिंथेसिस हो रहा है तो इसे लिखते हैं सिंथेटिक फेज, एस फेज, यानी सिंथेटिक फेज इसका नाम है। तो मुझे ये बताओ, क्या मैं जी वन को, जी वन को प्री सिंथेटिक फेज लिख सकती हूँ, क्योंकि सिंथेटिक फेज के पहले वाला फेज है। So this is called pre synthetic phase. बहुत बढ़िया। अब मुझे बताओ मैं इसे क्या लिख दूं, समझ जाओ, ये सिंथेटिक फेज के बाद हो रहा है, यानी post synthetic phase, synthetic phase. चलो अब ये एम के बाद हो रहा है, एम को माइटोटिक कहते हैं, ये एम के बाद हो रहा है यानी पोस्ट माइटोटिक फेज, है ना। कितना इजी अगर अपन ने समझ लिया, रटने की कोई जरूरत ही नहीं है। पोस्ट माइटोटिक फेज, और ये माइटोटिक फेज के पहले हो रहा है, so this is pre mitotic phase, pre mitotic phase. All done, अच्छे से समझ में आ गए सारे नामकरण, है ना। बुआ की तरह हमने नाम रख दिया है अपने भतीजे भतीजियों का, नीस एंड नेफ्यूज का। चलिए अब ये पूरी रेडी हो गया, तैयारी हो गई, सारे ऑर्गेनेल्स डुप्लीकेट हो गए, डीएनए डबल हो गया, हिस्टोन डबल हो गया, टिब्यूलिन प्रोटीन बन गया, आरएनए प्रोटीन्स बन गए, साइटोप्लाज्म की मैक्सिमम ग्रोथ हो गई, सब काम हो गया, सेंट्रियोल डुप्लीकेट हो गए, एवरीथिंग इज बीइंग डन। अब सेल को हम कहेंगे अब तुम डिवाइड करो, एक्चुअली डिवाइड करो, एम फेज। पहले वो अपना साइटो, अ, न्यूक्लियस डिवाइड करेगा। फोर फेजेस होते हैं, आप सबको बेसिक आइडिया होगा। सबसे पहले prophase, metaphase, anaphase and telophase. तो सबसे पहले है प्रोफेज, देन मेटाफेज। ये अलग से कोई ऐसा नहीं है इनके बीच में बाउंड्री है, पर कुछ कुछ इवेंट्स होते जाते हैं तो हमारी कन्वीनियंस के लिए हमने ये फेजेस के नाम दे दिए हैं, एंड टीलोफेज। इन चार फेजेस में पूरा का पूरा न्यूक्लियस डिवाइड करेगा, यानी इसे हम कैरियोकाइनेसिस कहेंगे। कैरियन मतलब क्या होता है? न्यूक्लियस, और काइनेसिस मतलब काइनेटिक एनर्जी, यानी न्यूक्लियस में कुछ चेंजेस हो रहे हैं, मतलब न्यूक्लियस डिवाइड कर रहा है। और अल्टीमेटली फाइनली अब साइटोप्लाज्म डिवाइड करेगा, साइटोप्लाज्म। तो इसे हम लिखेंगे साइटोकाइनेसिस, क्योंकि यहाँ साइटोप्लाज्म में डिवीजन होगा। दिस मच इज साइटोकाइनेसिस।
तो एम फेज को टू पार्ट्स में डिवाइड किया, nuclear division and cytoplasmic division, यानी साइटो कैरियोकाइनेसिस एंड साइटोकाइनेसिस, यानी actually G one S G two, prophase, metaphase, anaphase, telophase, cytokinesis, और बन गए दो डॉटर सेल, और फिर वो दोनों फिर Cell Cycle में एंटर होंगे और ये कहानी चलती रहेगी। Cell Cycle का शॉर्टेस्ट फेज अगर पूछेंगे तो ये है M phase, this is shortest phase of cell cycle, of cell cycle, चारों पूरा। Interphase longest, M phase shortest. Particular पूछेंगे तो G one longest and M phase shortest. हालांकि इस एम में भी मैं पढ़ाऊंगी, सबसे लंबा प्रोफेज होता है और सबसे छोटा एनाफेज, पर वो इसमें होता है, ओवरऑल बात नहीं कर रहे। Is it all done? इतना समझे? चलिए।